Hello everyone, here is Vikram Seth uh, from your literature syllabus. आपके जो लिटरेचर सिलेबस में विक्रम सेठ राइटर हैं उनके हम सारे वर्क्स और इसे हम सीखने वाले हैं एक शॉर्ट ट्रिक्स के द्वारा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं कि जो आपकी शॉर्ट ट्रिक है वो क्या है। शॉर्ट ट्रिक है आप लोगों की अ सुटेबल गोल्डन बॉय। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, a suitable golden boy finds peaceful lives in a humble garden uh, surrounded by beastly music and memories of heavenly travels on earth tonight. तो जो ये सेंटेंस है आप लोगों का, इस सेंटेंस को अगर आप लोग याद कर लेंगे तो आप लोगों को ये सारे वर्क्स एक साथ इंपॉर्टेंट वर्क्स विक्रम सेठ के याद। But before going you know going through this shortcut, हम पहले एक बार uh, इसके जो वर्क्स हैं, uh, विक्रम सेठ के जो वर्क्स हैं उन्हें एक बार देख लेते हैं और नोट्स को uh, अगर आप इन शॉर्ट नोट को याद रखेंगे तो डेफिनेटली आपके एग्जाम में हेल्प मिलेगी आपको। ठीक है, तो शुरुआत से करते हैं। A golden gate, a golden gate a novel in verse, और इसका जो सब टाइटल है वो अ नॉवल इन वर्स भी है, about love and relationship in San Francisco. सिर्फ एक लाइन का आपको ये नोट याद रखना है। फर्स्ट सुटेबल बॉय जो सेकंड आपका वर्क है उसमें है an epic family saga set in post independent India. Third जो है वो है आपका two lives, a non fiction book about the lives of Seth's great uncle and aunt. The humble administrator's garden, ये जो वर्क है a collection of poems inspired by Chinese landscape painting. तो कई बार क्वेश्चन आ जाता है इस तरह से, आप लोगों का ये नोट आप लोगों को याद रखना है कि क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाएगा कि जो चाइनीज लैंडस्केप पेंटिंग पर उन्होंने अपना एक वर्क लिखा है विक्रम सेठ ने, वो कौन सा है, तो आप लोगों का वो होगा हम्बल एडमिनिस्ट्रेटर गार्डन। राइट, तो चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है आप लोगों का all you will all you who sleep tonight. Okay, so ये आप लोगों का वर्क है, a collection of poems about love, nature and moral mortality. Beastly tales from here and there, ये आपका a collection of witty animal fables from around the world. आप लोगों को क्वेश्चन ये आ जाएगा कि जो जिसमें फेबल्स, फेबल्स क्या होता है, वो होता है आपका एनिमल स्टोरीज के थ्रू कोई मॉरल चीज आप लोगों को बताई जाएगी, मॉरल लेसन बताया जाएगा। तो क्वेश्चन आएगा आप लोगों के पास में कि विक्रम सेठ का जो फेबल है वो कौन सा वाला वर्क है, तो वो आप लोगों का है beastly tales from here and there. So let's see next one, let's go through this one. An equal music, an equal music music जो है वो novel about a love affair between two classical musicians. तो आपका वो है आप लोगों का एन इक्वल म्यूजिक। मैंने ये आप लोगों को डिटेल में भी समरी में भी बताया था आप लोगों का। From heavens heaven lake travels through Sinkiang and Tibet, a travelogue about Seth's journey from China to India. तो क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों का, जो उनका ट्रैवलॉग है उसका नाम क्या है। ट्रैवलॉग अगर आप लोगों को नहीं पता तो ट्रैवलॉग जैसे आप ट्रैवल से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और व्लॉग आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो जब हम ट्रैवल करते हैं और you know उसका एक अकाउंट लिखते हैं तो उसे हम ट्रैवलॉग कहते हैं। Again next one is Arion and Dolphin, libretto based on Greek myth of Arion and Dolphin. तो ग्रीक मिथ पर जो उनका, जो उनकी स्टोरी है वो कौन सी है, इस तरह का क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जा सकता है। तो वो है आप लोगों का Arion and Dolphin. The revered earth, ये है आप लोगों का collection of poems inspired by Indian history and culture. तो इंडियन हिस्ट्री और कल्चर पर अगर हम इंस्पायर्ड कलेक्शन ऑफ पोएम्स की बात करें तो वो कौन सा आप लोगों का द रिवर्ड अर्थ है। अब आ जाते हैं शॉर्ट ट्रिक पे जो कि मैंने आप लोगों के लिए बनाई है। अगर आप इसी तरह से टेन राइटर्स का भी अगर आप लोगों को याद रहता है तो आप इजीली आप लोगों के इस तरह के क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो वैसे मैंने जो कोर्स में आप लोगों का मेंशन किया है वो फोर्टी पूरे राइटर्स के शॉर्ट ट्रिक आप लोगों को मिलेंगे। तो शॉर्ट ट्रिक आप एक बार देख लेते हैं। A suitable golden boy finds peaceful lives in a humble garden. एक जो सुटेबल गोल्डन बॉय है वो क्या है, पीसफुल लाइफ्स uh, देखता है कहाँ पे, एक हम्बल गार्डन में, सराउंडेड बाय बीस्टली म्यूजिक, उसे वो बीस्टली म्यूजिक सुन रहा है, uh, ठीक है, and memories of heavenly travels on earth tonight, और वो आज, आज ये सारे, सारी चीजें सुन रहा है। तो पहले आप लोगों का द गोल्डन गेट अगर आप देखेंगे तो गोल्डन से आप लोगों का बन जाएगा गोल्डन गेट। सुटेबल बॉय आप लोगों को सुटेबल समझ में आ गया होगा। टू लाइफ्स, लाइफ्स से आप लोगों को यहाँ पे हिंट मिल जाएगी कि ये आप लोगों का क्या है, लाइफ्स यहाँ से लिया गया है। हम्बल एडमिनिस्ट्रेटर्स गार्डन, तो गार्डन आप लोगों को हम्बल गार्डन यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। सराउंडेड बाय बीस्टली म्यूजिक, तो यहाँ पे आप लोगों को बीस्टली से बीस्टली हो जाएगा। अगर आप ये वाला वर्क देखना चाहते हैं तो टुनाइट आप लोगों का यहाँ पर है, ठीक है। इक्वल म्यूजिक, म्यूजिक को सुन रहा था, uh, लेटे लेटे म्यूजिक सुन रहा है। हेवन, हेवन आप लोगों को हेवनली ट्रैवल से याद रहेगा। और ये जो है आप लोगों का एरियन एंड डॉल्फिन, इसे आप थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं अपने तरफ से। एंड रेवर्ट अर्थ, अर्थ आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये आप लोगों का शॉर्टकट है। शॉर्ट ट्रिक से अगर आप कम टाइम में, जैसे आप लोगों को फोर्टी राइटर्स को अगर आपको टेन डेज में करना है तो आप डेफिनेटली फोर्टी राइटर्स को, क्योंकि मैं खुद इसी तरीके से मैंने अपनी तैयारी की थी, आप लोग अगर ऐड करना चाहते हैं तो इस तरह की शॉर्ट ट्रिक अपने ऐड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, see you.